नमस्कार, मैं हूं अंशिता। 2024 में बीजेपी को कांटे की टक्कर देने की तैयारी में लगी कांग्रेस ने पार्टी को पटखनी देने के लिए नई रणनीति बनाई है। ये सीधा बीजेपी के सबसे बड़े चुनावी मुद्दे पर चोट दे सकता है। दरअसल इस तरह के दावे तब से किए जा रहे हैं जब से ये खबर आई कि राहुल गांधी अयोध्या जाने वाले हैं। हालांकि अयोध्या तो राहुल पहले भी कई बार जा चुके हैं, लेकिन अब चर्चा इसलिए ज्यादा है क्योंकि इस बार वो रामलला के दर्शन के लिए जाने वाले हैं। इसी खबर ने बीजेपी खेमे में टेंशन बढ़ा दी है, क्योंकि बीजेपी को लगता है कि भगवान राम और राम मंदिर के मुद्दे को उसने पेटेंट करवा रखा है। ये मुद्दा तो सिर्फ उसका है, इसलिए जैसे ही खबर आई कि राहुल रामलला के दर्शन करने के लिए अयोध्या जाने वाले हैं, राजनीति के गलियारों में चर्चा का बाजार गर्मा गया है। अब सवाल ये है कि बीजेपी क्यों परेशान है। दरअसल राहुल के अयोध्या दौरे की खबरों ने जोर तब पकड़ा जब भारत जोड़ो यात्रा के संयोजक व राजीव गांधी फाउंडेशन के सीईओ विजय महाजन ने स्थानीय कांग्रेस नेता के साथ राम जन्मभूमि के मंदिर के मुख्य पुजारी सत्येंद्र दास से इस बारे में मुलाकात की। ये मुलाकात करीब एक सप्ताह पहले हुई है। जानकारी के मुताबिक मुलाकात के दौरान राहुल गांधी के राम जन्मभूमि मंदिर दर्शन के कार्यक्रम पर विस्तार से चर्चा हुई, इसलिए राहुल के अयोध्या दौरे की तैयारियों ने जोर पकड़ लिया है। हालांकि ये खबर तो बाहर आ गई कि राहुल गांधी अयोध्या जाने वाले हैं, लेकिन ये सब कब होना है अभी किसी को नहीं पता। माना जा रहा है कि राहुल राम मंदिर प्राण प्रतिष्ठा से पहले भी आ सकते हैं और उसके बाद भी, लेकिन राहुल रामलला के दर्शन के लिए जाएंगे, सिर्फ इतनी सी खबर बीजेपी की बेचैनी बढ़ा रही है। आप जानते ही हैं कि अपने हर चुनाव में बीजेपी राम मंदिर मुद्दे को जोर शोर से भुनाती है, लेकिन 2019 में उसने इस मुद्दे को दबाकर पुलवामा मामले को ज्यादा भुनाया, क्योंकि राम मंदिर मुद्दे को उसने 2024 के लिए बचा कर रखा था। इसलिए जैसे ही चुनाव नजदीक आए, बीजेपी ने राम मंदिर का जिक्र करना शुरू कर दिया। आगामी चुनावों में और खासकर लोकसभा चुनाव में ये बड़ा मुद्दा होगा, इस बात के संकेत तो इस साल के शुरू में ही अमित शाह के त्रिपुरा दौरे में मिल गए थे, जब उन्होंने राम मंदिर बनने की तारीख का ऐलान किया था और कहा था कि 1 जनवरी 2024 तक मंदिर तैयार हो जाएगा। इसके साथ ही उन्होंने कहा था कि 2019 के लोकसभा चुनाव के दौरान मैं भाजपा का अध्यक्ष था और राहुल बाबा कांग्रेस के अध्यक्ष थे। वो रोज पूछते थे मंदिर वहीं बनाएंगे, तिथि नहीं बताएंगे। तो राहुल बाबा कान खोलकर सुन लो, 1 जनवरी 2024 को अयोध्या में गगनचुंबी राम मंदिर आपको तैयार मिले। त्रिपुरा में हुई उस रैली में अमित शाह ने सिर्फ मंदिरों का जिक्र किया था। उन्होंने कहा था एक आध साल, दो साल जाने दीजिए, मां त्रिपुर सुंदरी का मंदिर भी ऐसा भव्य बनेगा कि पूरी दुनिया यहाँ देखने आएगी। काशी विश्वनाथ का कॉरिडोर बनाया, महाकाल का कॉरिडोर बनाया, सोमनाथ और अंबाजी का मंदिर सोने का हो रहा है, मां विंध्यवासिनी का मंदिर नया बन रहा है। अमित शाह के इसी बयान से अंदाजा हो गया था कि बीजेपी धार्मिक मुद्दे और खासकर राम मंदिर के मुद्दे पर चुनाव लड़ेगी और वोट बटोरने की कोशिश करेगी। इसलिए कांग्रेस अब बीजेपी के इसी एजेंडे पर चोट देने की प्लानिंग कर रही है। राजनीति के जानकार बताते हैं कि बीजेपी ने राहुल की हिंदू विरोधी छवि बनाने पर तगड़ा खर्च और प्लानिंग की है। राहुल अब इसका काउंटर नैरेटिव तैयार करना चाहते हैं और इसीलिए राहुल अयोध्या जाना चाहते हैं। बीजेपी हमेशा से यही फैलाती आई है कि कांग्रेस राम मंदिर नहीं बनने देना चाहती थी। अमेठी की सांसद स्मृति ईरानी तो अभी तक यही बोल रही है। अगर राहुल रामलला के दर्शन के लिए जाएंगे तो बीजेपी का ये नैरेटिव मुश्किल में पड़ जाएगा। यही नहीं, अगर राहुल अयोध्या जाते हैं तो राजीव गांधी के शासनकाल में 1986 वाला वो घटनाक्रम भी सभी को याद आएगा कि वो राजीव गांधी ही थे जिन्होंने सैंतीस साल से बंद पड़ी बाबरी मस्जिद का गेट खुलवा दिया था। उन्होंने सिर्फ ताला ही नहीं खुलवाया था, बल्कि विश्व हिंदू परिषद को शिलान्यास की अनुमति भी दी थी। अपने गृह मंत्री बूटा सिंह को भी भेजा था। ऐसे में कांग्रेस ये दावा कर सकती है कि राम मंदिर के बनने की बुनियाद बीजेपी ने नहीं, उसने रखी है और लोकतांत्रिक तरीके से रखी है, किसी गुंबद को ध्वस्त करके नहीं। इतना ही नहीं, कांग्रेस के ही कार्यकाल में दूरदर्शन पर रामानंद सागर के रामायण सीरियल को प्रसारित कराया गया। उन्नीस सौ नवासी का चुनाव करीब आने तक राजीव गांधी के भाषणों में रामराज्य लाने का वादा सुनाई देने लगा था। बावजूद इसके बीजेपी कपिल सिब्बल, जो उस समय कांग्रेस में थे, उनके एक बयान को आधार बनाकर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और अमित शाह ये बार-बार दोहराते रहते हैं कि कांग्रेस ने राम मंदिर निर्माण की राह में बरसों तक रोड़ा अटकाए रखा, क्योंकि वो नहीं चाहती थी कि राम मंदिर बने। लेकिन अब जब राहुल रामलला के दर्शन के लिए जाएंगे तो बीजेपी को ये फैलाने में मुश्किल होगी, यानी बीजेपी के हाथ से सबसे बड़ा मुद्दा छिन जाएगा, जो मुद्दा है खुद को हिंदुत्व का रक्षक बताना और कांग्रेस को हिंदुत्व विरोधी बताने का। इसी बात का डर बीजेपी को खाए जा रहा है कि अगर ये मुद्दा हाथ से निकल गया तो किसके सहारे चुनाव लड़े। वहीं अगर राहुल गांधी राम मंदिर जाते हैं तो ये पहला मौका होगा जब वो अयोध्या मंदिर के दर्शन करने जाएंगे। राम मंदिर में ये उनकी पहली यात्रा होगी। 2017 में हुई किसान यात्रा में राहुल अयोध्या पहुंचे थे। इस दौरान उन्होंने प्रसिद्ध हनुमानगढ़ी में दर्शन किया था, लेकिन राम मंदिर नहीं पहुंचे थे। 25 साल बाद तब वो पहला मौका था जब नेहरू गांधी परिवार का कोई सदस्य अयोध्या पहुंचा हुआ था।
बाबरी विध्वंस के बाद गांधी परिवार ने अयोध्या से दूरी बना ली थी। इसी का फायदा बीजेपी उठाती आई है। लेकिन इस बार कांग्रेस बीजेपी के हाथ से ये मुद्दा हमेशा के लिए छीनने की प्लानिंग कर रही है। राजनीति के गलियारों में इस खबर की बहुत चर्चा है। वहीं बीजेपी दबाव में आ गई है। अब इसी बीच एक नया सवाल खड़ा हो गया है कि जब राहुल वाकई रामलला के दर्शन करने अयोध्या पहुंचेंगे तब बीजेपी की प्रतिक्रिया क्या होगी? वो उनका स्वागत करेगी या फिर विरोध? तो इस वीडियो में इतना ही। आपसे अनुरोध है कि यूट्यूब पर हमारे चैनल Article19 India को सब्सक्राइब कीजिए, फेसबुक पर लाइक कीजिए, कमेंट करके बताइए आपको हमारा ये वीडियो कैसा लगा। आने वाले दिनों में हम और किन मुद्दों पर वीडियो बनाएं ये भी जरूर बताइएगा। ट्विटर हैंडल है Article19_India, इसको भी फॉलो कर लीजिए। नमस्कार।